हेलो दोस्तों, आज यहाँ पर आपके लिए वीडियो आई है जिसमें हम यहाँ पर मार्केट का एनालिसिस करेंगे। हम सारे इंडेक्सेस का एनालिसिस करेंगे कि एग्जैक्टली किस तरीके से मार्केट यहाँ पर चलती हुई नजर आ रही है। क्या यहाँ से हमें सब चीज़ों को बेच के निकल जाना चाहिए या हमें यहाँ से खरीदारी करनी चाहिए, उससे रिलेटेड यहाँ पर हम बातें करने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे और एक एक करके मैं आपको काफ़ी सारी चीज़ों को यहाँ पर यूएस की मार्केट भी, यहाँ की भी मार्केट, उन सब चीज़ों से रिलेटेड यहाँ पर वीडियो यहाँ आपको पता चल जाएगा। बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा ताकि इस तरह की वीडियो मिलती रहे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो और हो सके तो जितना उतना सीखने की कोशिश करो। यहाँ पर वीडियोस बनाई जाती है और अच्छे खासे यहाँ पर शेयर भागते हुए नजर आते हैं और कैसे भागते हैं, क्यों भागते हैं, उसके लिए सीखना पड़ेगा। या तो आप यहाँ पर सीख सकते हैं वीडियो के थ्रू, बट वीडियो में होता है बहुत सारी चीज़ें जो हम यहाँ पर बोल नहीं पाते। तो आप यहाँ पर हमारा कोर्स है जो 17,500 रुपये का, जो 1 तारीख से 20,000 रुपये की फीस हो जाएगी। 8860540501, 8169261037, दोनों नंबरों पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। तो basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, किस तरीके से शेयर यहाँ पर भागते हुए नजर आते हैं, कब गिरते हुए नजर आते हैं, पूरा कोर्स की यहाँ पर डिटेल्स में आपको यहाँ पर समझा दिया जाएगा। और इस कोर्स को यहाँ पर करने के बाद दुनिया की किसी मार्केट में जाइएगा, काम करिएगा, इन्वेस्ट करिएगा, स्विंग करिएगा, ट्रेडिंग करिएगा, हर उसमें यहाँ पर आपको सफलता मिलती हुई नजर आएगी। और 3 मंथ्स की प्रैक्टिकल लर्निंग, ऑनलाइन नोट्स और जो भी स्ट्रेटजी हम यूज करते हैं पैसा कमाने के लिए, जिसकी वजह से स्टॉक्स भागते हुए नजर आते हैं, आप यहाँ पर केवल कॉन्टैक्ट करिएगा, आपको यहाँ पर चीज़ें समझ में आती हुई दिखाई दे जाएगी। इसके अलावा हमारा WhatsApp group है 8860540501 और 8169261037, दोनों नंबरों पर कॉन्टैक्ट करिएगा। दो WhatsApp group है, एक का चार्ज है 1200 रुपये पर मंथ, जहाँ पर हम स्टॉक्स डालते हैं और स्टॉक्स अच्छे खासे परफॉर्म करते हुए नजर आते हैं। इसके अलावा एक और हमारा जिनका पोर्टफोलियो बड़ा है, इन नंबरों पे आप यहाँ पर कांटेक्ट करिएगा। उसमें हम यहाँ पर प्योरली अपनी स्टडी यहाँ पर पेश करते हैं, जहाँ पर स्टॉक्स हम सही टाइम पे लेते हैं, सही टाइम पे बेचते हैं और क्वार्टरली बेसिस पे अच्छा खासा रिटर्न और ईयरली बेसिस पे अच्छा खासा रिटर्न बनता हुआ नजर आता है। तो इन नंबरों पे कांटेक्ट करो, साथ में काम करेंगे तो यहाँ पर आपका ही पैसा बनता हुआ नजर आएगा और आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे हम। तो हम बात करते हैं आगे और यहाँ पर हम एक एक करके चीज़ों को देख लेते हैं। सबसे पहले निफ्टी 50 की बात करें और मार्केट क्यों गिर रही है उसी से रिलेटेड बात करें। ओके, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि यहाँ पर लास्ट तक वीडियो में देखिएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हम आ जाते हैं अमेरिकन मार्केट पे। अमेरिकन मार्केट में DOW JONES में अगर हम आएंगे तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि ये शेयर जो DOW JONES है, आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि काफ़ी टाइम से यहाँ पर क्या कर रहा है, कोशिश कर रहा है।
क्या कोशिश कर रहा है एक रेंज से बाहर निकलने की। ओके, उस रेंज से ये बाहर यहाँ पर निकला भी था, यहाँ पर भी निकला था, एक बार यहाँ पर भी निकला था, बट बार बार ये क्या होता हुआ नजर आ रहा है, फेल होता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। और यहाँ से ये एक छोटा सा सपोर्ट लेके आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, ये एक पर्टिकुलर जोन में एक छोटा सा सपोर्ट लेके यहाँ से बाउंस बैक करता हुआ नजर आ रहा है। तो अब क्या है, तो यहाँ पर मैंने एक लाइन की ड्रॉ कर रखी है, ये लाइन, ठीक है। हो सकता है ये चीजें यहाँ तक गिरे और शायद यहाँ पर आपको 400 से 500 पॉइंट की DOW JONES में थोड़ी सी गिरावट हो सकती है और उसके बाद चीजें जाती हुई नजर आएगी। बट इतना कंसोलिडेशन के बाद और मार्केट में सब चीज सही होने के बाद मुझे क्या नजर आता है कि यहाँ से बहुत जल्दी ये इस रेंज को तोड़ता हुआ नजर आएगा और जैसे ही इस रेंज को ये तोड़ता हुआ नजर आएगा तो यहाँ पर एक तेजी होगी जो इसे ऑल टाइम हाई की तरफ लेके जाएगी DOW JONES को। और याद रखिए निफ्टी 50 ऑलरेडी इस लेवल तक पहुंच चुका है, बट DOW JONES अभी तक पहुंचा नहीं है और DOW JONES का पहुंचना बहुत जरूरी है। क्यों? क्योंकि आप देखोगे ना, इससे पहले यहाँ इस वाले पीरियड को छोड़ देते हैं तो इस पीरियड तक आप देखोगे तो DOW JONES और निफ्टी 50 दोनों के दोनों साथ में ही चलते हैं। इनका करेक्टर ऐसा है कि साथ में ही यहाँ पर चलते हुए नजर आते हैं। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं NASDAQ की, तो यहाँ पर देखिए DOW JONES आपको समझ में आ गया होगा। NASDAQ देखोगे तो NASDAQ ऑलरेडी यहाँ पर अच्छा खासा चलता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर एक छोटी सी यहाँ पर आप देखोगे तो बियरिश इंगल्फिंग यहाँ पर बनता हुआ नजर आया, उससे थोड़ा सा नीचे आता हुआ दिखाई दिया, बट मुझे यहाँ पर गिरावट नजर नहीं आती किसी भी इंडेक्स में। मुझे यहाँ पर केवल रिट्रेसमेंट नजर आती है कि चीजें ज्यादा भाग चुकी है तो थोड़ा सा रिट्रेस हो रहा है, शायद ये यहाँ से बाउंस बैक ले जाए, या हो सकता है कि यहाँ पर से थोड़ा सा और नीचे आए, 14,600 के आसपास आए, ओके, या हो सकता है कि शायद 14,300 के आसपास आए, तो 300 से लेके 600 पॉइंट की और गिरावट हो और उसके बाद ये यहाँ से जैसे ही निकलना शुरू करेगा ये अपने ऑल टाइम हाई की तरफ जाते हुए नजर आएंगे, ठीक है। दोनों इंडेक्स अलग है, दोनों इंडेक्स का काम अलग है, दोनों इंडेक्स में कंपनीज अलग है, वो चीजें आपको क्या है समझनी है। इसी के हिसाब से हम आते हैं निफ्टी 50 में, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ऑलरेडी ये शेयर ऑल टाइम हाई के आसपास बार बार टच करते हुए आ रहा है और टच करके यहाँ पर गिर रहा है। बट याद रखिए, मैं यहाँ पर भी मैंने बताया था कि ये बियरिश इंगल्फिंग बना है, उसमें थोड़ी सी गिरावट हुई, बट यहाँ पर सपोर्ट था, सपोर्ट लेके यहाँ पर दोबारा भागता हुआ नजर आया। और लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी मैंने बताया था कि ये एक सपोर्ट है, या तो इधर या फिर ये हो सकता है कि 18,600 के आसपास का एक सपोर्ट ले और उसके बाद यहाँ से भागता हुआ नजर आया। ज्यादा गिरावट नजर नहीं आती और अगर इसे तोड़ता है ये रेंज तो फिर शायद ये 18,000 को दोबारा रीटेस्ट कर सकता है और रीटेस्ट इसे करने के बाद बट इसे ऊपर जाना ही है। तो थोड़ा सा क्या कर रहा है, थोड़ा सा ये यहाँ पर यहाँ पर कंसोलिडेशन पीरियड में ये घूमता हुआ नजर आ रहा है। ज़्यादा गिरावट मुझे नजर नहीं आती। क्यों नहीं नजर आती, तो यहाँ पर ले चलता हूँ मैं डेटे की तरफ। तो आपको यहाँ पर पता चलेगा इस डेटे को देखकर कि यहाँ पर जितना भी ये डेटा है यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा कि FIIs जब अच्छी खासी गिरावट यहाँ पर आप देख रहे होगे ना गिरावट, तो यहाँ पर गिरावट के पीछे का रीजन था FIIs की बिकवाली, जो कि आप अगर यहाँ पर जाओगे प्रीवियस मंथ में तो यहाँ पर देखिए फरवरी में कहाँ 11,000 करोड़, 41,000 करोड़, 14,000 करोड़, इस तरीके की गिरावट यहाँ पर माल यहाँ पर बेच रहे थे। ओके, FIIs यहाँ पर खरीद रहे, DIIs यहाँ खरीद रहे थे, बट यहाँ पर आप देखोगे मार्च में इन्होंने खरीदा है, ठीक है। मार्च के बाद यहाँ पर आपको पता चल रहा होगा कि अप्रैल में और जून में यहाँ पर अच्छा खासा ही खरीदा है। अभी तक भी आप देखोगे तो FIIs ने 6,888 करोड़ रुपए के आसपास का माल खरीदा है और DIIs ने भी यहाँ पर खरीदा है। अभी यहाँ पर बेच रहे हैं। पहले की अगर गिरावट यहाँ पर बेचने की आप क्वांटिटी देखोगे ना किसी पे भी यहाँ पर जाके, तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर बिकवाली कितनी होती थी। यहाँ पर बिकवाली काफी बड़े लेवल पर होती थी, बट अभी क्या बिकवाली हो रही है, ना के बराबर बिकवाली हो रही है, ना ही यहाँ पर पॉजिटिव दिखाई देते हैं, यहाँ ना ही यहाँ पर नेगेटिव दिखाई देते हैं। बट इस डेटा को देख के थोड़ा बहुत पॉजिटिविटी के बारे में हम यहाँ पर सोच सकते हैं। और ये बीच बीच में थोड़ा थोड़ा यहाँ पर बेच रहे हैं, तो इससे डरने की जरूरत नहीं है। इससे आपको क्या समझ में आ रहा है, इससे समझ में आ रहा है कि वो यहाँ पर बुलिश सेगमेंट में आ गए हैं। बस थोड़ा सा 3 से 6 महीने का और टाइम लग रहा है। 3 से 6 महीने में यहाँ पर क्या होने वाला है, एक फेरबदल होने वाला है, उससे रिलेटेड मैं लास्ट में बात करूंगा, बट यहाँ पर अभी देखते हैं। तो यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर से ये सपोर्ट लेता हुआ नजर आएगा और यहाँ से दोबारा बाउंस बैक आएगा और ये यहाँ से भागता हुआ नजर आ सकता हुआ दिखाई दे सकता है। सेंसेक्स की बात करें, सेंसेक्स ऑलरेडी आप यहाँ पर देखोगे ऑल टाइम हाई को यहाँ पर टच करके चीजें थोड़ी सी यहाँ पर गिरती हुई नजर आती हुई दिखाई दी है, ठीक है। ऑल टाइम हाई तो इसने लास्ट टाइम भी टच किया था, उसी को टच करके दोबारा यहाँ पर नीचे आया, बट यहाँ पर एक सपोर्ट है, उस सपोर्ट को ये बार बार यहाँ पर टच कर रहा है, तो मुझे गिरावट नहीं नजर आती। मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि यहाँ पर एक कप विद हैंडल पैटर्न बना के ये चीजें निकलेगी और अच्छे खासे सेंसेक्स भी भागता हुआ नजर आएगा, निफ्टी 50 भी भागता हुआ नजर आएगा और इसी तरीके से आपके जितने भी इंडेक्सेस है वो भागते हुए नजर आएंगे। स्मॉल कैप की बात करूं तो देखिए small cap already all time high के आसपास चल रहा था, ठीक है। मैंने यहाँ पर भी बताया था कि यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ सकता है, बट यहाँ नहीं गिरा, थोड़ा सा ऊपर जाके गिरा, बट गिरता हुआ यहाँ पर जब इतनी तेजी इतनी इधर से लेके इधर तक, तो थोड़ा बहुत गिरना कोई यहाँ पर बड़ी बात नहीं है। हर बार यहाँ पर जब गिर रहा है तो इस तरीके से गिरता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। तो थोड़ा बहुत यहाँ पर गिरावट नजर और आती है, जो गिरावट शायद इसे 14,500 की तरफ लेके जाएगी, ठीक है। और अगर यहाँ तक नहीं यहाँ से भी ज़्यादा गिरता है तो फिर यहाँ पर यहाँ पर समझिए कि लगभग 600 पॉइंट, ठीक है, 600 तो नहीं कहूँगा, यहाँ पर 10,600 चल रहा है, तो लगभग लगभग यहाँ पर 400 पॉइंट की और यहाँ पर गिरावट नजर आती है। 10,190 पॉइंट के आसपास ये यहाँ पर स्मॉल कैप आ सकता है और फिर उसके बाद एक बाउंस बैक होगा और यहाँ पर जब बाउंस बैक होगा तो यहाँ पर एक कप विद हैंडल पैटर्न बना के चीजें ऊपर निकलेगी और आपके ऑल टाइम हाई को भी यहाँ पर टच करती हुई नजर आएगी। तो स्मॉल कैप में ही पैसा बनना है तो इस इंडेक्स को भी आपको यहाँ पर देखना होगा। मिड कैप की तरफ देखें तो मिड कैप में देख सकते हैं मिड कैप ऑलरेडी यहाँ पर ऑल टाइम हाई पे चला था। ओके, यहाँ पर कैंडल, यहाँ पर बियरिश कैंडल बनी रही थी, यहाँ पर समझ में आ रहा था। ओके, 2 दिन से यहाँ पर मारूबोजू टाइप की कैंडल भी बनती हुई नजर आ रही है और यहाँ पर अब गिरावट हो रही है। बट यहाँ पर मुझे लगता है कि शायद 34,500 का लेवल को सपोर्ट करे, या हो सकता है ये सबसे इंडेक्स सबसे ज्यादा भागा है तो यहाँ पर 33,319, ठीक है, तो लगभग लगभग कितना यहाँ पर आपका लगभग 1400-1500 पॉइंट की गिरावट होती हुई नजर आ सकती है और उसके बाद ये यहाँ पर बाउंस बैक करता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ पर क्या चीजें नजर आ रही है सारे इंडेक्स को देख के, यहाँ पर इंडेक्स को देख के नजर आ रहा है कि ये बस it is a matter of time, ठीक है, जहां पर से चीजें बाउंस बैक होगी और जब बाउंस बैक होगी तो अच्छा खासा चीजें भागती हुई नजर आएगी। यहाँ देखिए नेगेटिव कैंडल्स बनाती हुई नजर आ रही है, ठीक है, 3 दिन पहले ही नेगेटिव कैंडल बनाई थी, तो यहाँ पर क्या नजर आता है, ये नेगेटिव कैंडल बनाई थी, तो चीजें यहाँ पर आपको कॉशियस होना था और यहाँ पर जब कॉशियस हो गए तो पैसा अपने आप बनेगा। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर ये शायद 11,000 या 12,000 के आसपास 50-100 पॉइंट के और गिरावट के बाद सपोर्ट लेता हुआ नजर आएगा और थोड़ा भागता हुआ नजर आए। अगर वो भी 12,000 का लेवल ये तोड़ देता है तो शायद ये इंडेक्स दोबारा यहाँ पर 11,500 की तरफ यहाँ पर बढ़ सकता है। तो यहाँ पर 600 पॉइंट की लगभग की गिरावट और नजर आती है, ठीक है, और इस गिरावट के बाद तेजी होती हुई नजर आएगी, या तो कंसोलिडेशन या थोड़ी सी गिरावट, और उस कंसोलिडेशन या गिरावट के बाद यहाँ पर सारे इंडेक्स क्या बता रहे हैं, सारे इंडेक्स बता रहे हैं कि हम यहाँ पर तेजी करते हुए नजर आएंगे। और जब ये तेजी करेंगे तो याद रखिए कुछ स्टॉक्स होंगे जो सबसे पहले और सबसे ज्यादा तेज भागेंगे। अगर उनके बारे में जानना है कि कौन से स्टॉक सबसे ज्यादा और सबसे तेज भागेंगे तो आप इन नंबरों पे कॉन्टेक्ट करें। ओके, हमारी कुछ सर्विस है, उस सर्विस का यहाँ पर कुछ चार्ज है, आप यहाँ पर उसे पे करें। उन स्टॉक्स की मेरे से चाहो तो आप लिस्ट ले सकते हो या साथ में काम कर सकते हो। वहाँ पर आप जब काम करोगे, ओके, और वहाँ पर वो शेयर सबसे पहले, सबसे तेज और सबसे ज़्यादा भागते हुए नजर आएंगे। ऐसे स्टॉक्स की लिस्ट बना के रख रखी है जो आने वाले 3 महीने से लेके 1 साल के अंदर अंदर यहाँ पर आपके पैसे डबल करने वाले हैं। तो यहाँ पर एक तेजी होती हुई नजर आती हुई दिखाई दे सकते हो। तो यहाँ पर हम बात करें निफ्टी IT की, तो निफ्टी IT आप यहाँ पर देख सकते हो, निफ्टी IT में यहाँ पर गिरावट हुई, ठीक है, कंसोलिडेशन, और ये जैसे ही, ठीक है, यहाँ पर क्या कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है। ये जैसे ही सबसे पहले तो 29,500 का लेवल और ये 30,500 का लेवल जैसे ही निकालेगा निफ्टी IT में, उस टाइम तेजी होती हुई नजर आएगी। बट स्मॉल कैप और मिड कैप IT already यहाँ पर कुछ स्पेसिफिक स्टॉक्स है जो अच्छे खासे भागते हुए नजर आ रहे हैं, आप उसकी तरफ यहाँ पर ध्यान दे सकते हो। इसके अलावा निफ्टी फार्मा में थोड़ा सा यहाँ पर जोर आ रहा है, जोर इन the sense यहाँ पर हम बात करें तो यहाँ पर तेजी होती हुई दिखाई देती हुई नजर आ रही है, बट यहाँ पर कुछ कैंडल बनी थी, बट यहाँ पर एक सपोर्ट भी ले रही है। तो यहाँ पर फार्मा इंडेक्स यहाँ पर अच्छा खासा करता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि फार्मा के कुछ स्टॉक्स यहाँ पर काफी अच्छा परफॉर्म करते हुए नजर आ रहे हैं। अगला वीडियो मैं एक निफ्टी के फार्मा के स्टॉक से रिलेटेड बनाऊंगा, तो उस वीडियो को जाके आप चाहो तो यहाँ पर देख सकते हो। निफ्टी ऑटो देखें तो निफ्टी ऑटो भी आप देख सकते हैं। निफ्टी ऑटो में यहाँ पर ऑलरेडी ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहा है, ठीक है। यहाँ पर डबल टॉप बना के चीज़ें नीचे आ रही है, तो यहाँ पर या तो कंसोलिडेशन या फिर टच करके चीज़ें ऊपर जा सकती है। तो ये सब चीज़ें आपको देखनी है और सारे के सारे इंडेक्स को टाइम टू टाइम देखने हैं। वो आपको क्या बताते हैं, वो आपको बताते हैं कि यहाँ पर किस शेयर में आपको तेज़ी करनी है, किस शेयर में यहाँ पर आपको बने रहना है या ओके, और किस सेगमेंट में बने रहना है, वो आपको एक पूरा इंडिकेशन देती हुई नजर आएगी। बट ये शॉर्ट टर्म का खेल होता है, लॉन्ग टर्म में अगर आप यहाँ पर चाहते हो अच्छा पैसा बनाना तो कांटेक्ट आपको करना होगा। ओके, हमारे साथ यहाँ पर काम करिए, आपको चीज़ें समझ में आएगी और साथ में मिलकर यहाँ पर काम करके आप यहाँ पर अच्छा खासा पैसा अर्न कर सकते हो। तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद की स्टडी करना है और केवल एक कंसोलिडेशन या फिर थोड़ी सी गिरावट नजर आती है और उसके बाद दोबारा बाउंस बैक होगा। ओके, कोई न्यूज़ पे मत जाइए, रशिया में क्या हो रहा है उस पर मत जाइए क्योंकि वो सॉल्व हो चुका है। आप दूसरी चीज़ों पे मत जाइए क्योंकि वो भी सॉल्व हो जाएगा कभी ना कभी। ओके, 3 से 6 महीने का टाइम है और उसके बाद चीज़ें भागती हुई नजर आएगी। सो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि इस तरीके की वीडियो मिलती रहे। So thank you so much, God bless.